हेलो फ्रेंड वेलकम टू एक्जाम टाइम आज 27 फरवरी है और मैं 27 फरवरी के महत्पुर्म करेंट अफेर्स लेकर आया हूँ तो फ्रेंड अभी तक अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें तो फ्रेंड चलिए स्टार्ट क पुर्व राष्ट पति होसनी मुबारक का अभी हाली में निधन हुआ है तो फ्रेंड एजिप्ट की राजधानी काहिरा है एजिप्ट की मुद्रा जो है एजिप्टियन क्या है इजिप्टियन पॉंड राष्टपती कौन है यहां के अब दिल फटे अल्सिसी उसका फ्रेंड नेक्स्ट कॉर्शन पर चलते हैं हाल इमें मैक्रोशॉप्ट ने दिव्यांगों को ट्रेनिंग देने के लिए किस बैंक के साथ समझोता किया है तो इसका फ्रेंड सही जबाब हो जाएगा SBI State Bank of India फ्रेंड इससे जुरेवे कुछ महत्पून फैक्ट्स हैं SBI की अस्थापना के हुई थी 1955 में 1955 हेड़कॉर्टर कहा है हेड़कॉर्टर इसका मुंबई में है चेयर्मेन के कौन है इसके चेयर्मेन इसके रजनिस कुमार है और चुकि माइक्रोशॉप्ट के साथ इन में हेड़कॉर्टर है वासिंग्टन डिसी और मैक्रोशॉप्ट के सीओ कौन है सत्या नडेला मैक्रोशॉप्ट के सीओ कौन है सत्या नडेला नेक्स्ट कोश्टन फ्रेंड हाल ही में एन एच्पीसी का नया अध्यक्ष किसे न्यूक्त किया गया है एन एच्पीसी का नया अध्यक्ट, सबसे पहले तो NHPC क्या है, फ्रेंड, NHPC यह जो है, यह क्या है, तो फ्रेंड, इसका फुल फर्म होता है, National Hydro Electric Power Corporation, National Hydro Electric Power Corporation, NHPC का नया अध्यक्ट किसे न्युक्त किया गया है, तो इसका सही जवाब होगा, प्रथम गर्ग, इसका सही जवाब हो जाएगा, प्रथम गर्ग, Option B, और फ्रेंड, NHPC की बात करूं, तो इसकी अस्थापना होई है, 1975, 1975 में, और इसका Headquarter, फरीदाबाद में है, Next Question, हाल ही में, सांस्कृतिक उत्सब, वसंतोत्सब, कहां आयोजित हुआ है, इसका सही जवाब हो जाएगा, फ्रेंड, गांधी नगर में, गुजरात के गांधी नगर में, और इससे जुड़ेवे कुछ फैक्ट हैं, जैसे कि इसमें, यह जो सांस्कृतिक उत्सब होने वाला है, इसमें बिविन देशों के कलाकार, जो है, इसमें सहभागी लेते हैं, बिविन देशों के बिविन बिविन कलाकार, इसमें सहभागी होते हैं, तो फ्रेंड, नेक्स्ट कॉश्चन, हाली में किस राजी सरकार ने छात्रों के लिए जगनात वासुदेव योजना का सुभारंब किया है एक बार फिर से फ्रेंट हाली में किस राजी सरकार ने छात्रों के लिए जगनात वासुदेव योजना का सुभारंब किया है तो इसका सही जवाब हो जाएगा आंध्र प्रदेश और ये जो योजना है जगनात वासुदेव योजना इसके अंतरगत बारवी के बाद होस्टल और मेस के लिए अगर कोई ITI करता है तो उसे 10,000 रुपे अगर कोई पॉली टेकनिक करता है तो उसे 15,000 रुपे और अगर को के बाद कोई ये तीनों कोर्स में से कोई कोर्स करता है तो उसे होस्टल और मेस के लिए जो है पैसे दिये जाएंगे ये योजना है जगनात वासुदेव योजना जो की अंध्र प्रदेश सरकार ने जो है भी लांच की है नेक्स्ट कोश्चन हाल ही में किस राज सरकार ने एक भारत स्रेष्ट भारत कलव की अस्थापना की है इसका सही जवाब हो जाएगा ए तेलांगना तेलांगना ने एक भारत स्रेष्ट भारत योजना यानि की कलव की अस्थापना की है इसे जुड़ेवे कुछ मत्पुन फैक्ट जैसे कि इसमें क्या है कि तेलांगना के ज भारत कलब की अस्थापना होगी जितने भी कॉलेज हैं सभी में और इसका उद्देश ही होगा विविधिता में जो एकता है हमारी पहचान जो भारत की पहचान है विविधिता में एकता इसका जस्न मनाना इस कलब की अस्थापना का मूल उद्देश ही होगा विविधिता मे देखता का जसन मनाना फ्रेंड नेक्ट कोशन पर जलते हैं हाल इमें भारत ने किस देश के साथ तीन बिलियन डॉलर के रक्षा समझोते पर हस्ताक्षर किये हैं किस देश के साथ तीन बिलियन डॉलर के रक्षा समझोते पर हस्ताक्षर किये हैं इसका सही जवाब हो जाएग अमेरिका इसका सही जवाब क्या हो जाएगा अभी आप जान रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रम जो हैं अमेरिका के राष्ट पती वह भारत आये हुए हैं और इसी दोरान जो है मोधी ने यह समझोता किया है इसमें क्या होगा इस समझोते कंतरगत क्या होगा कि 24 24-24 एम एच सिक्स्टी हेलिकॉप्टर भारत खरीदेगा किसे खरीदेगा अमेरिका से खरीदेगा तो यह जो समझोता हुआ है कितने कितने का हुआ है कितने रुपे का 3 billion dollar का है तो फ्रेंड आगे बढ़ते हैं हाली में कैथरीन जॉन्सन की मिर्तियू हुई है कैथरीन जॉन्सन वह कौन थी तो इसका सही जबाब हो जाएगा फ्रेंड वह एक गणी तक ये थी और वो गनी तक यी जो है कहां की थी तो नासा में काम करती थी और कि यह जो कैथरीन जॉन्सन थी यह सटीक गंणना के लिए जाने जाती थी मतलब इसकी गंणना बहुत ही अधिक सटीक हुआ करती थी नासा यानिकी की स्वेश के छेत्र में और ऐसा कहा जाता है कि पहले अंत्रिक्ष यात्री जो थे उन्हें जो अंत्रिक्ष भेजा गया था वह इनके ही काकुलेशन के दौरम या निक detto कैंट जिब आदर पर उन्त्रिक्ष में भेजा गया था और जैसे इसमें दूस Mis ma ako पीट की बात आई तो नासा की अस्थापना को भी हुए 1958 उनिश सो अंठावन में नासा का फूल फॉर्म भी फ्रेंड पूछता है अब फुल फॉर्म भी याद रखेंगे नेशनल एरोनॉटिक्स एंड इस्पेस एड्मिनिस्ट्रेशन नेशनल एरोनॉटिक्स एंड स्पेस administration और इसका headquarters का है इसका headquarters है Washington DC Washington DC NASA का motto क्या है friends for the benefit of all NASA का motto क्या है for the benefit of all nit, next question पर चलते हैं हाल ही में वाहनों के लिए unified registration card launch करने वाला पहला राज़ कौन बना है वाहनों के लिए unified registration card launch करने वाला पहला राज़ कौन बना है तो यह पहला राज़ बना है फ्रेंड मध्य प्रदेश यह पहला राज कौन सा है मध्य प्रदेश है तो इसका सही जवाब हो जाएगा मध्य प्रदेश और मध्य प्रदेश की राजधानी कहा है फ्रेंड मध्य प्रदेश की राजधानी कहा है भोपाल और मध्य ंगरर्देश की सियम कोन है कमल नात कमल नात और 워नर्णर कॉन है लाल ज्ञ टंडन लाल जी टंडन में वाट集 another किस देश की संसद को संबोधित करेंगे तो इसका सही जवाब है बंगला देश बंगला देश की संसद को संबोधित करेंगे पुर्व राष्ट पती पर्णव मुखर जी अब बंगला देश की बात सामने आई तो यह जो संसद को संबोधित करेंगे यह एक विसेश वहां के पर्संग है बंग बंधु सेख मुझीबिर रहमान फिर से नाम बोलों बंग बंधु सेख मुझीबर रहमान इसकी जन्म सतावधी के अपसर पर जो है पर्णमुखर जी बंगलादेश की संसत को संबोधित करेंगे अब बंगलादेश की बात आई तो यहां की राजधानी कहा है धाका बंगलादेश की राजधानी धाका मुद्रा क्या है टाका मुद्रा क्या है टाका और वहां के प्रधान मंत्री कौन है सेख हसीना सेख हसीना उसके बाद फ्रेंड नेस्ट कोशन पर जलते है और फ्रेंड अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल ऐकन को दबादें ताकि सारी लेटेस्ट इन्फोर्मेशन आप तक पहुंचे सबसे पहले उसका फ्रेंड नेक्ष्ट प्रेंड नेक्ष्ट कॉश्ट अगला कॉश मंत्री अस्तरिय आयोग का आयोजन कहां किया गया है इसका सही जवाब हो जाएगा नई दिल्ली इसका सही जवाब हो जाएगा नई दिल्ली तो फ्रेंड इससे जुड़ेवे कुछ facts हैं जैसे कि यह जो है मंत्री अस्तिर्य आयोक का आयोजन यह तो नई दिल्ली में किया जाएगा और इसमें भाग कौन ले रहे हैं भारत की और से भाग कौन ले रहे हैं तो हमारे वर्तमान समय के वानी जी और उद्योग मंत्री प्य कि ऊस्टारी या की राजधानी कहाँ है केन बारा मुद्रा क्या है ऑश्ट्रेलिएन डॉलर मुद्रा क्या जो कि बहुत ही ज्यादा important है कि Australia को Capital of Games के नाम से भी जाना जाता है Capital of Games क्योंकि यहां की लगभग 70 से 80% जो person है यहां के वो खेलों में ही ब्यस्त रहते हैं प्रति एक सब्ता अगर बात की जाए तो 72 80% कहीं कहीं 62 80% भी दिखाई देता है friend तो एक तरह से देखा जाए 60 to 80% तो friend next question पे चलते हैं हाल ही में उत्सब लोसर कहां मनाया गया है हाल ही में उत्सब लोसर कहां मनाया गया है इसका सही जवाब हो जाएगा हिमा चल प्रदेश हिमा चल प्रदेश और फ्रेंड ये मनाय क्यों जाता है ये लोसर उत्सब मनाय क्यों जाता है क्योंकि तिबबत नववस कलेंडर का जो पर्थम दिवस होता है तिबबत नववस कलेंडर का जो पर्थम दिवस होता है तो इस दिवस के लिए जो है ये तोहार मनाया जाता है और किन के द्वारा मनाया जाता है तो तिबबत के बौधों द्वारा जो बौध धर्म मनने वाले हैं तिबबत के उनके द्वारा ये लोसर तोहार मनाया जाता है तो फ्रेंड यहां की राजधानी क्या है हिमाचल परदेश की राजधानी कहा है हिमाचल परदेश की राजधानी की बात की जाए तो सिमिला है हिमाचल परदेश के मुख्रमंत्री कौन है यानि सीम कौन है जैराम ठाकूर हिमाचल परदेश के गवर्नर कौन है वंडारू दत अगे बढ़ते हैं अब देखिए आपके लिए आज का चैलेंज है आप इस चैलेंज को स्विकार करेंगे और हमारे कमेंट बॉक्स में इस क्वेश्चन का जवाब देंगे चैलेंज फोर यू हाल ही में केंद्रिय उत्पाद सुल्क दिवस कब मनाया गया है केंद्रिय जवाब आपको हमारे कमेंट बॉक्स में देना है तो फ्रेंड यहीं पर हमारे वीडियो समाप्त होता है आप कमेंट में जरूर लिखके बताएं कि आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा आप अपना सुझाओ आवस्य दें तो फ्रेंड चुकि हमारा नया चैनल है तो आप से लाइक करें कमेंट करें सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को सेर भी करें तो फ्रेंड आज के लिए बस इतना ही खुश रहें मस्त रहें स्वस्त रहें इसी कामना के साथ गुडबाई जै हिंद जै भारत